स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक सबसे पहले बात करते हैं प्रयागराज की एबीपी गंगा की खबर का बड़ा सर हुआ है खबर दिखाते ही पुलिस ने संदिक दातंकी को पकड़ लिया संदिक शारुक को पुलिस ने घर से इरासत में लिया ATS को संदिक दिशारुक के पॉल्टरी फॉर्म से ही IED मिला था पहले पुलिस ने सिर्फ नाम पता नोट करके शारुक को छोड़ दिया था संदिक दातंकी को हिरासत में लिया गया संदिक के परिवार में उसे बेकसूर बताया है पुलिस ने पहले नाम पता नोट करके उसे छोड़ दिया था परवाई की खबर को प्रमुक्ता से दिखाया था, इवीपी गंधा के पास शारुक को हिरासत में लिये जाने की एक्स्क्लूजिव तस्वीरे भी हैं, हिरासत से पहले शारुक और उनके परिवार ने खुद को बेगगुनाह बताया था, कहा था कि शारुक वो खुद पुलि पुलिस ने उसका नाम नोट किया, घर का पता नोट किया और उसे छोड़ दिया, संदिक दातन की शारुक उसे छोड़ दिया था पुलिस ने, एवीपे गंधा ने इस खबर को दिखाया और उसके बाद पुलिस वापस उसके घर पर पहुँची और आप देख सकते हैं कि आगे लाल टी-शिट में जो बाइक पर बैट कर जा रहा है ये वही शारुक है संदिक दातंग की जो सरेंडर करने पहुंचा और अपने पॉल्टरी फॉर्म में आईडी होने की बात भी उसने खुद कुबूली है और अब पुलिस उसके घर पहुंची और अब उसे हिरासत म अपने साथ ले गई है प्रयागराज पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई थी जब लाल टी-शिट में बैठा ये शक्स जिसका नाम शाहरुक है वो खुद आत्म समर्पन करने के लिए थाने में पहुंचा था और उसने अपने पॉल्टरी फॉम में आईडी होने की बात भी कुबूल की थी लेकिन पुलिस ने क्या किया थाने जब वो पहुंचा तो उसका नाम पता नोट करके वापस भेज दिया एबीपी गंदा सुबह से ये ख़बर आपको दिखा रहा है और बार बार हम प्रेयागराज पुलिस की लापरवाही की ये खबर दिखा रहे हैं जिसके बाद अब हर्कत में आई है पुलिस और उसके घर पहुँची अपने साथ लेकर गई है प्रयागराज पुलिस अब संदिग्ध आतंकी शारुप को और यह उस वक्त की तस्वीरें हैं जब उसके घर पहुँचकर अपने साथ लेकर गई प्रयागराज पुलिस पुलि होने का आरूप जिसके पॉल्टरी फॉर्म के अंदर वो खुद सरेंडर करने के लिए गया है उसे क्यों वापस बेच दिया गया यह खबर हमने दिखाई खबर दिखाते ही पुलिस ने संदिक दातंकी को पकड़ लिया पुलिस ने घर से हिरासत में लिया है संदिक दिश शा पर कहा जा सकता है कि इस मामले में प्रियागराज पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई थी एक संदिक दातंकी था जिसके पुल्टरी फार्म से आई दी बरामत की गई थी वो खुद पुलिस के सामने सरेंडर करना चाहा रहा था लेकिन पुलिस उसे लेने को तयार नहीं थी वो बातामान तरीके की बहाने बाजी कर रही थी इस मामले में एवीपी जंगा ने आज तुबे से इस ख़बर को प्रमुक्ता से दिखाया हमारी खबर दिखाये जाने के बाद प्रियागराज पुलिस साफ हरकत में आई है वो शाहरुक के घर पहुंची है और उ से हिरासत में लेने जा रहे हैं लेकिन जो पुलिश टीम पहुंची थी वो बाज तो बिखा कर के जो संदिक भातांच की शारुक है कि जिसके पोर्टरि सांसे आई बड़ाद हुआ था उसे हिरासत में लेकर थाने ले जाये गया है और प्रैयागराज पुलिस के अफसरों वो ATS और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ही करेगी उसे अब वापस पुलिस लेने पहुंची हिरासत में लेकर चली गई है मोईन शारुक खुद पहुंचाता थाने और सिलसेलेवार तरीके से उसकी टाइम लाइन की अगर हम बात करें तो कितने बजे वो ठाने पहुंचा किस से उसकी मुलाकात वहाँ पर हुई जो नाम पता नोट करके अभी भी ये भागा नहीं अपने घर पर इथा जब पुलिस ने हिरासत में इसको लिया लेकिक शारुक ने कल रात को फेस्बुक पर एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें वो चौक इलाके से बोलता हुआ पोतवाली थाने के बाहर तक पहुंचा था उसने खुद को बेगुना बताया था और कहा था जिए वो फुद जो है उनका ये दावा था, कि शारुक कल ठाने पहुंचा जरूर था उसने पुलिस को अपने बारे में जानकारी दी लेकिन जो वहां पुलिस के लोग मौजूद थे उन्होंने नाम पता नोत करने के बाद उसे वापस घर बेज दिया कहा इस बारे में जानकारी ATS को और दिल्ली पुलिस की इस्पेशल सेल को दी जाएगी और वहां से जब कोई टीम आएगी तब उसे बुला लिया जाएगा, फोन करके उसे बुला लिया जाएगा तो निश्चित तोर पर कहा जा सकता है कि प्रियागराज पुलिस की लापरवाही थी अगर एक कोई संदिक तो उसके सामने आया है, कम से कम उसे गिरफसारी नहीं की जाती तो उसे हिरासत में रखाय जाता और जो दूसरी एजनसियां हैं उनको जानकारी दी जाती इस मामले में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सील, एटीयस और यूतर प्रदेश पुलिस तीन तीन एजनसियां काम कर रहे थी और कहा जा सकता है कि तीनों एजनसियों में पहतर तालपेल ना हो पाने की वज़े से इस तरीके की लापरवाही बरती गई थी पहर हाल दे रहा है दुरस्ता है अब प्रियागराज पुलिस अरकत में आई है उसने शारुक के घर पहुँचकर उसे हिरासत में ले लिया है और इस मामले में ओपचारिक तोर पर एटीयस को और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को सूचना दी जा रही है जानकारी के लिए बहुत शुक्री आप पूरे घटना करम पर नजर बना के रखे मोई तो आखिरकार शारुक को हिरासत मले ने पहुची प्रियागराज पुलिस और अब स्पेशल सेल और एटीयस को सूचना दी जाएगी और अधिकारी शारुक से आगे पूचताच तो लापरवाई की खबर को हमने प्रमुक्ता से दिखाया था जिसके बाद अब आक्शन में आई प्रयागराज पुलिस उदर रोड़की में जबरेडा विधानसभा से भाजपा विधायक देशराच कनवाल का एक और विडियो बारल पुरा है इस विडियो में विधायक देशराच कनवाल नगर पंचायत कर्मचारियों पर खूब भड़क रहे हैं देशराच विडियो में कह रहे हैं कि अगर समस्या का समाधान नहीं किया तो नगर पंचायत के ओफिस में मुर्दे को दफना देंगे मामला जबरेडा शेतर के शीतलपूर का है कुछ दिन पहले एक शक्त की मौत हो गई थी जब उसके शब को स्थानी लोग कब्रिस्तान में दफन करने के लिए ले जा रहे थे तो रास्ते में पानी भरा था इस बीच विदायक देशराच कंडवाल भी मौके पर पहुँच गए और नगर पंचायत के करमचानियों पर बरस पड़े तो विदायक देशराच कंडवाल इस अंदाज में भढ़के नगर पंचायत के करमचारियों पर उन्होंने कहा कि या तो इस जगा को ठीक किया जाए धंग से रास्ता बनवाए जाए नहीं तो मुर्दे को उसी ऑफिस में दफना दिया जाएगा दरसल कुछ दिन पहले एक व्यक्ति की मौत हुई थी लेकिन उसको ले जाते वक्त शम्शान ले जाते वक्त बीच रास्ते में पानी भरा था बारिश के करण जिसकी वज़े से वो भड़ा गए और उसके बाद किस तरह वो बरसे करमचारियों पर या आप खुद देखिए अगर या तो इसको बनवाईए आप या तो इसको करवाईए नि मुर्दे को में दफनावाएंगे फिर विवादों में है सपा विधाय के रफान सोलंकी खुद देखा तूम अगर खुद दूने भोड़ाना मुझसे कार या तूम्छस पर या अधार होच भड़ाना मुझसे विवर्दी गुदे के खुद दूब ऐनाग द ले रहा एडिए तूम्ट लेह थैंगे पर लगारें कमिश्रर साथ को लगारें नमस्कार मेरे भाइब गहरें से यह आपके हैं सुधीर रावद इंका नंबर नम है भाई और एक है आपके अजे कुमार संजे कुमार काफरा निखला अभू आजमी साब का बीच में रोक के फुदू किछ रहें सब का पूरा गंका फुल पे जाम करें हुए हैं जूद मुद के लिए पढ़ेसां करें हम सब को और ना जाने क्या का पक्वास कर रहे हैं योगी जी की सरकार है मोदी जी की सखार ना जाने क्या बता रहा है मेरा अपनी आपो से देखा है मेरा अल्ला गवा इस बात का कि उसने गारी का फुदू किछा और इससे पहले वी एक बार पंदा बीजदिंग पहली की बात है वही सिपाई संजेर आमेद क्या अना में लावाना मुझे सभी से नहीं याद है तो मेरी मेरी पतकार बंदू आप से हाथ जोड़ के अपीर है कि कभी कभी पूरी बात भी जान लिया करो जो आपनों कहते हो हमेशा गल्ती मेरी नहीं होती उधर चारधाम यात्रा के साथ ही सिखों के पवित्र तीर थेमकुंट साहिब के कपाट भी खुल गए है आज सुबा गुरुगरंच साहिब को सच्छखन गर्वगरे से दर्बार साहिब में पंच प्यारे क्यागवाई में लाया गया आपको बता दे कि कोरुना महामारी के चलते इस साल अब तक हेमकुंट साहिब के कपाट नहीं खुल पाए गी हाल ही में हाइकोट के आदेश के बाद यात्रादा म्यात्रा किता थी हेमकुंट ते यात्रा भी श्रू हो गयी आजınız जेर्ट से ज़दा तजादार शब्धाल्ू कि भूबंध कि अद्धार्ण को दर्बार्ण साहिब आज लाया गया आज जेर्टो से ज़ादा सध्धालू ने याँ पर मक्थाटे का है रोजाना 1000 तीर की यात्री ही याँ पर दर्शन के लिए आज देखिया रूपरवाली की अमाज के बाद से श्री जिम्पुल साब के पकार्ट यात्रियों के लिए आज खोड़ी एगे हैं प्रदेश अगले कबर भाजपा के प्रबुद वर्ग संभागार में ये कारिक्रम होगा प्रदेश अध्यक्ष सुतंत्र देव सिंग क्यांच विधान सभा में संभागार में ये कारिक्रम होगा तो भाजपा के प्रबुद वर्ग संभागार में ये कारिक्रम होगा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंग क्यांच विधान सभा में संभागार में ये कारिक्रम होगा उत्तर विधान सभा के संभागार में ये कारिक्रम होगा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंग क्यांच विधान सभा में संभागार में ये कारिक्रम होगा बाचपा के प्रबुद उवर्ग संमेलन को संभोधित करेंगे सीम योगी उत्तर विधान सभा के संमेलन को शाम चार बजे संभोधित करेंगे मुख्य मंत्री फटेपुट से अगली खबर मुखतार को लेकर सपानिता अबुआसे माजमी का बयान सामनी आया है बस्पा पर मुणने निशाना साथ मुक्तार अंसारी अभी भी उसी पाटी के हैं कह रहे हैं अबुआसे माजमी ने ये बाते कहीं है तो मुक्तार अंसारी अभी भी उसी पार्टी के हैं बसपा की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने ये बात कही और निशाने पढ़ लिया बाउजिन समाज पार्टी को कहा कि हाती के दान खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और गाजेपुर के जमानिया में भाजपा विधायक सुनीता सिंग ने और गाटन किया यूँ तो ये और दूसरी लहर के वक्त ही शुरू हो गया था लेकिन अब इसका विधिवत उधाटन किया गया इस मौके पर विधायक सुनीता ने दावा किया कि ऑक्सिजन की कमी से कोई मौत नहीं हुई जबकि विधायक के ग्रीन अगर में ही गंदा घाटों पर सबसे ज़ादा लाशे मिले थी उधरागरा में दमपती की आत्मत्या करने से हरकम मच गया महरामपुर गाउं में पती पत्नी ने फांसी लगा कर जान दे दी दोनों की शादी इसी महीने में हुई थी मौके पर कोई स्यूसाइड नोट नहीं मिला है हाला कि पोलिस पूरे मामले की तफ्तीश में जुटी है फत्यपुर में आजादी का अमरित महोत्सव मनाया गया ज़रान फ्रीडम रन दो का आयोजिंस लिया गया डियम अपूरवा दूबे और कर्नल ओपी शर्मानी हरी जंटी दिखाकर फ्रीडम रन को रवाना किया फ्रीडम रन के जरिये लोगों को फिट और हिट रहने का मूल मंत्र दिया गया आपको बता दें कि सरस्वती विद्या मंदर स्कूल प्रांगर में आयोजिंस कारिक्रम में चात्रों और NCC कैड़ेट्स बड़ी तादाद में शामिल हुए सरस्वती विद्या मंदर से बुलेट चराहा तक करीब दो किलोमेटर की फ्रीडम दोड का आयोजिंस किया गया जनपत बनेपुर में जो क्रॉस कन्वी का आयोजिंस किया गया है इस टू किलोमेटर रन हैं यहां कई सारे जो बच्चे हैं वाइकरत हुए हैं जो आजादी केमरेत महुतों में फिट इंडिया रंग इस आयोजिंस का जो उद्देश है ओपी शर्मा जी ने जिस तरह का आयोजिंस इहां पर कराया है जिस तरह से बचाली इनने पूरा मेहनत से सभी बच्चों को एकरत करके एनरजाइस करके उनको स्पेटिड महाल में जो इस रन को आयोजिंस कराया है इतल गो लॉंग वे ये बच्चे चेन बनेगी एक ये चेन जब जिस गली महले शहर में जाएंगे तो अपने आडोस प्रोस के लोगों को जागरू करेंगे जिसे फिट रहने के लिए उनके रिक्वेस्ट करेंगे और ये खुदी प्रेणा के लिए उनके बीच में है तो बहुत बड़ा मेसेज है लोगों को आम जनवानस को आज की जो दो किलोमेटर की फिट इंडिया फ्रीडम रनने ये पूरे शहर के बीच से जा रही है जैसे कि हमारे रिस्पेक्टेड डियेम महोदे जी ने इसका इनगरेशन किया है खुदी इनको इतना जोश और प्रेना आ गया है तो ये सब को मेसेज देते हुए इतना लोगों को प्रेरित करें कि ये हमेशा फिट रहने का रिक्वेस्ट करेंगे जादी के अमरत महोद्सों के तहट आज फतेपूर की सडको पर युवा दोड़ रहे हैं और फ्रीडर्मन का आयोजन किया गया है इस संदीश को ये युवा ले जा रहे है समास तक कि अगर आप फिट रहेंगे तो ही हिट रहेंगे हमारे साथ कई सारे NCC कैड़ेट्स हैं आज स्वरसती विद्या मंदिर में करीब डीड हजार बच्चे स्कूल का स्टाफ और जो स्कूल के छात रहे हैं उन्होंने आज इस रन में भाग लिया है क्या संदेश दिया है उनसे बात करते हैं क्या नाम है आपका आज आप लोग यहां पर इखटा थे आप लोग क्या मैसेज देना चाह रहे हैं समाज को हम यहीं मैसेज देना चाहते हैं कि सब लोग मनद फिट रहे हैं देश को आगे बढ़ाईए आपका क्या नाम है अंशिका अवस्थी इसका यह बताईए कि आज आप लोग यहां पर